नमस्का दोस्तों स्वागत है आप सभी का इन खबर पर उत्तरप्रदेश में कावण यात्रा को लेकर बनाए गए नियम पर लगातार विवाग जारी है विपक्षी दलों से लेकर एंडिये सरकार में सामिल पायटी भी इसका विरोध कर रही है इस इक्रम में AIM AIM के मुखिया असदूदी नवैसी ने कहा कि नेम प्लेट के मुद्दे पर भारत सरकार को दखल देना चाहिए उन्होंने कहा कि सादेश के बाद मुसल्मानों के ढावों पर कोई खाना खाने नहीं जा रहा है ये भेदवाव की नीती है ये विक्सित भारत नहीं बलके हिटलर साही है हमने मुद्दे को उठाया है और भारत सरकार को इसमें दखल देना चाहिए जरा आप भी सुनिये कि सदोदीन ओएसी ने क्या कुछ कहा है हाँ हमने भी उठाया है हमने कहा कि कोई सरकार सम्मिधान के खिलाफ का और पास करती है तो भारत सरकार को उसका नोट दिलना चाहिए उनके पास अख्तियार है यह इस तरह से जो ऑर्डर निकाल कर आर्टीकल 17 का वोईलेशन नहीं समय दाने राइट तु लाइफ की खिलाफ है आप लाइबलि हुड की खिलाफ है आर्टीकल 19 के खिलाफ है और यह आप होते कों है भई आपके इस किस बुनियाद पर और निकालने से मजफ़ने ऐगर वां मुसलिम इंपलैस वो निकाल दिया गया है जो मुसलिम के धाबे थी वहां कोई जा नहीं रहा है खाना खाने के लिए आप ये कहा हुए कि कल कोई मुसल्मान बोलेगा रमजान में तीस दिन रोजे रखता हूँ पंदरा घंटे में पानी नहीं पीता हूँ पानी मत पिलाइए किसी को इसा कर सकते क्या आप और किस बुनियाद पर आपकी AFC को मेकडॉनल्स सिती महबत कैसा होगी आपको उनको कहा जा रहा है क्या तो ये सिर्फ नफरत की निशानी है मुसल्मानों एक खलाफ खुली डिस्क्रिमिनेशन किये जा रहे है अपार्टाइट है ये तो अगर सहारणपूर और सामली जैसे इलाकों में जारी किया गया फिर बाद में पूरे उत्तप्रदेश में लागू कर दिया गया है फिर इस पूरी खबर पर आपकी क्या रहा है आप अपनी राय कॉमिन वाक्स पे हमें जरूर बताईएगा